हाँ जी दोस्तों, तो क्या हाल चाल है आप सभी के? I hope सब अच्छे होंगे। तो Thapachula Sye Mexico City का सफ़र शुरू हो गया था हमारा। तो ये पिकअप थी, ठीक है, पीछे डाला खाली था और आगे डबल सीट थी। तो पीछे आप देख सकते हो कि तिरपाल के नीचे तीन बंदे थे, तिरपाल ऊपर गिरा रखी थी उनके, टायर वगैरह जो भी पत्थर वगैरह तिरपाल ना उड़ने से रखे हुए थे। और आगे आपको दिखाई देगा कि एक बंदे के गोद में एक बंदा, और ऐसे करके एक दो तीन चार पाँच छः छः बंदे तो हम पीछे बैठे थे और दो बंदे आगे बैठे थे, एक ड्राइवर था। 140 की स्पीड से ये चल रही थी। यहाँ से थापाचूला से हम जा रहे थे बस के लिए, और आगे जाके हमें बस में बिठा दिया था उन्होंने। और ये रहा बस का नज़ारा। बस में खुली खुली थी, सीट थी, सीट बाय सीट हम बैठ गए थे यहाँ पे। और यहाँ से हमारा बस का सफ़र भी शुरू हो गया था। बस में हम बैठे थे तो ये दो दो घंटे बाद हमारी बस चेंज होनी थी, दो दो घंटे के बाद हमारी बस चेंज होनी थी। तो ये रास्ते का सफ़र Mexico city की तरफ हम चल दिए थे यहाँ से। Thank you so much आप सभी का, आपको तहे दिल से धन्यवाद। आप वीडियो को इतना प्यार दे रहे हो और चैनल को सपोर्ट कर रहे हो और आगे भी ऐसे ही सपोर्ट करते रहे। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो भाई मेरा वीडियो पहली बार देख रहा है, इस चैनल पे नया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है, ताकि ये वीडियो आगे से आगे शेयर होती रहे और जिसको नॉलेज मिलनी है तो मिलती रहे, नॉलेज उन्हें मिलती रहे आगे donkey के बारे में जैसे भी है। और चैनल का सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन साथ के साथ वीडियो मिलती रहे, नई वीडियो मिलती रहे। यूएसए जाने के बाद भी आप मेरे साथ जुड़े रहें, ठीक है। और आगे आप देख सकते हैं कि हमारा स्टॉपेज रुका था एक थोड़ी देर के लिए और यहाँ पे हमारे भाई लोग वेट कर रहे थे अगली गाड़ी का। तब तक ये ताश वगैरह खेल रहे थे, यहाँ पे ताश वगैरह खेल रहे थे, टाइम पास कर रहे थे। यहाँ पे हमें कुछ फल फ्रूट वगैरह खाने के लिए ले लिए थे। और ये हमारा हनी हनी का ताऊ है, यूक्रेन में भी इनके साथ थे, हनी के साथ। तो ये मोहित और ये भाई हो रहा है यहाँ पे ताश वगैरह खेल रहे थे यहाँ पे। और दूसरा फिर हमारा दोबारा हम बस में बैठ चुके थे। बस में अपना यह था कि भर दिए थे अपने बस में, अगर बस में बीस मेंबर आ रहे हैं ना तो इन्होंने तीस तीस के हिसाब से यहाँ पे भर दिए थे। और ये पंजाबी भाई है अपना, ठीक है, अमृतसर से आइए। और हमारे साथ बंगाली भी थे और श्रीलंका के भी थे हमारे साथ कुछ भाई लोग। और ये यहाँ का नज़ारा है, पहाड़ियाँ हमें मिल गई थी यहाँ पे, क्रॉस करते हुए हम पहाड़ियाँ जा रहे थे, ठीक है। सारी Mexico city में हमें पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ मिली, क्योंकि हम जा रहे थे दूसरे रास्ते से। पहले हमें बोला गया ट्रक में जाएंगे, ट्रक में हमें चौदह घंटा पंद्रह घंटे लगते, चौदह पंद्रह घंटे। और हम जा रहे थे टैक्सी चेंज करते हुए, दो दो घंटे बाद हमारी टैक्सी चेंज हो रही थी और दूसरी टैक्सी लग जाती थी हमारे पास। आप देख सकते हो यहाँ का एक नज़ारा।
YouTube के साथ साथ मैं Facebook और Instagram पे भी मेरा चैनल है, 2 Numbari USA Wala करके, और मैं Facebook पे भी अपने पेज पे ये वीडियो डाल रहा हूँ। जो भाई Facebook पे देखना चाहता है और Facebook पे भी जाके देख सकता है, ठीक है। तो आप लोगों को मैं कहीं पे भी मिस नहीं करना चाहता वीडियो, और जहाँ पे भी मिले वहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो। और ये हमारा पहाड़ों का नज़ारा था, मैं बीच बीच में वीडियो बनाता रहा और जहाँ जहाँ पे मुझे लगता रहा कि वीडियो बनानी चाहिए और आपको व्यू दिखाना चाहिए और पहाड़ों पे घर देख सकते हो आप ये, ठीक है। तो हम थापाचुला से काफ़ी आगे आगे थे, तो दूसरी टैक्सी हमने चेंज कर ली थी जहाँ पे हम रुके थे, खाना खुना लिया, बनाना वगैरह, केले वगैरह, फल फ्रूट वगैरह हमने ले लिए थे साथ में, ताकि सफ़र में दिक्कत ना आए कि अब तक कहीं खाने का मिले ना मिले। और मैं आप लोगों को एक बात कहना ज़रूर चाहूँगा कि जो भाई इस रूट से आ रहा है, ठीक है, अपने साथ खाने का ज़रूर लेके आए, फल फ्रूट वगैरह जैसे, ठीक है, बिस्किट वगैरह, ब्रेड वगैरह, जैम सॉस वगैरह, कुछ भी हो ना जो एक्स्ट्रा बैग में लेके आना ज़रूरी है, क्योंकि आगे खाने को मिले ना मिले, हम लोगों को बहुत दिक्कत परेशानी हुई है आगे भी। आगे भी मैं आपको बताता रहूँगा भी हमें कहाँ कहाँ दिक्कत परेशानी हुई, कहाँ कहाँ नहीं। और मैंने ये वीडियो लंबी इसलिए बनाई है ताकि मैं आप लोगों से बात कर पाऊँ, आप लोगों को कुछ बता पाऊँ, ठीक है। क्योंकि बीच में ये था कि वीडियो तो बनती रहती है, आप लोगों को शेयर करने के लिए मेरे पास कुछ रहता नहीं और ना मैं आप लोगों को कुछ बता पाऊँ। दो दो मिनट की वीडियो बना के भी मैं आप लोगों को वीडियो दिखा सकता था हम कहाँ से कहाँ आए, कहाँ नहीं आए, ठीक है। और हम ये सिंगल रोड पे चल रहे थे, रोड पे से हम इसलिए नहीं जा रहे थे क्योंकि पुलिस वालों की चेकिंग वगैरह के चक्कर में, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ना तो कोई पुलिस वगैरह मिला और ना ही कोई दिक्कत परेशानी हुई, ठीक है। हम पहाड़ों के बीच में से निकलते हुए जा रहे थे और रास्ते में भाई लोग हमारे सोते भी आए, ठीक है। सुस्ती वगैरह खेलने की थी क्योंकि थापाचुला में हम एक ही दिन रुके और सोना सोना हमारा ऐसा ही रहा। और यह देखो यहाँ पे ऐसे सुस्ती खिंडा के सोए हुए हैं हनी कारसा, ये पंजाबी भाई जैसा मैंने बताया था वो श्रीलंका से है, ठीक है। और भरे हुए थे एक सीट पे, लंबी वाली सीट पे पाँच पाँच जने बिठा रखे थे। बीच में हमारा ऐसा हुआ कि हम गांव के बीच से निकले, कच्चा रास्ता सा, बिल्कुल ही कच्चा रास्ता, ठीक है। यहाँ से हमारी ये गाड़ी कंटिन्यू चलती रही। आगे आपको दिखाएंगे कि पहाड़ों के रास्ते से हम कैसे निकले कैसे नहीं। बहुत ही मोड़ थे, खतरनाक रास्ता था, एक साइड पहाड़ी एक साइड अपना खाई, ऐसे चलते रहे हम। और आप लोगों को मैं एक बात और बताना चाहूँगा जो मैंने पहले भी आपको बताई है कि खाने का खाने का आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आगे क्या पता कहाँ पे क्या ना मिले क्या नहीं, ठीक है। वहाँ पे ज़्यादातर चिकन वगैरह का होता है और चावल तो साई donkey में मिलेंगे ही, ठीक है। चावल के साथ खाने के लिए आपके पास कुछ अलग सा हो, ऑनियन वगैरह रख सकते हो, संतरे वगैरह। यहाँ पे हम रुके थे फिर, और यहाँ पे हमारी फिर एक गाड़ी चेंज होगी। ये आगे वाली गाड़ी है और जिसमें हम बैठे हैं वो वाली गाड़ी है, ठीक है। ये श्रीलंका वाले इधर से उधर हो गए थे। ये हमारा ताऊ है, ये मोहित, रवि, सारे यहीं बैठे हैं साथ के साथ ही।
तो यहाँ से हमारी गाड़ी चलती थी, फिर फिर हम अपना एक शहर से में से निकले। ये हमारे शहर का है, जैसे हिमाचल में नहीं है श्रीलंका, सॉरी श्रीलंका कह रहा हूँ, श्रीनगर हो गया और हिमाचल साइड हो गया, मनाली साइड हो गया, सारा उस तरह का ही एरिया था हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम बेड़ भड़क के इलाके में से निकले, बिल्कुल ही सिंगल सिंगल रोड, जाम लगा हुआ आगे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। बिल्कुल एकदम से ऊंचाई पे चढ़ना होता है, होता था और एकदम से नीचे उतरना होता था। वीडियो का ऐसे है कि मैं चुपके चुपके वीडियो बना रहा था ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो, ना ही पता लगे किसी को मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो वॉइस ओवर कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ पता नहीं आपको सही आ रही नहीं आ रही, क्योंकि यहाँ पे ठंड बहुत है। मैं मैं मैक्सिको में पहुँच चुका हूँ और सर्दी बहुत ही ज़्यादा है। और मैक्सिको में एंटर होने से पहले थापाचुला में एंटर करते ही या तो आप कोस्टारिका वाले रूट से आ रहे हैं, कोस्टारिका से कपड़े ज़रूर ले लें सर्दी वाले, ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अपनी कैप और मोटी लोअर या इनर स्लैक्स वगैरह जो भी है, और स्वेट शर्ट या जैकेट वगैरह कोई बढ़िया सी मोटी सी ले लें। नहीं थापाचुला में आप ले सकते हो अगर आपके पास टाइम है, आपके एजेंट ने आपको टाइम दिया है, आपके डोंकर ने, तो आप वहाँ से भी ले सकते हो, बट थोड़ा ध्यान से, क्योंकि वहाँ पुलिस वालिस वालों का बहुत चक्कर रहता है, पुलिस वाले पकड़ सकते हैं आप लोगों को और वहाँ कैंप में लेके जाएंगे पुलिस में, चौकी में आपको चार पाँच दिन परेशान भी होना पड़ सकता है, वहाँ पे रुकना पड़ सकता है आपको। क्या अब तो आपको वापस भी भेज दें वो पीछे ग्वाटेमाला या होंडुरस, और वहाँ के वहाँ से भी छोड़ सकते हैं आप लोगों को, वहाँ कोई ऐसी बात नहीं है। बट ये है कि भाई क्यों पुलिस वालों के चक्कर में पड़ना, थोड़ा सेफली आप शॉपिंग कर सकते हैं वहाँ को, वहाँ जाके। और हमारी ये बस चल रही थी कच्चे कच्चे रास्ते, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। और आगे हम चलते रहे, आगे बिल्कुल कच्चे पहाड़ आए, बिल्कुल कच्ची सड़क ये रही। आगे आपको और दिखाएंगे, देखो यहाँ की वादियाँ, पहाड़, बड़ा मज़ा आया यहाँ पे हमें चलते हुए। और मैं आपको आगे भी दिखाऊंगा ऐसे ही कि सफ़र हमारा कैसा था कैसा नहीं था। बहुत ही ख़तरनाक सफ़र था ये। हम रुके भी रास्ते में, हमने अपना टॉयलेट वगैरह के लिए भी जो भी है टांगे वगैरह सीधी करनी थी, तब भी हम बस में से निकल गए, थोड़ा बहुत अपना आराम किया हमने वहाँ पे। चलते रहे हम धीरे धीरे यहाँ पे बस थोड़ा सा आप देख सकते हो हम यहाँ पे रुके हुए थे, पत्थर के पहाड़ थे और यहाँ पे एक कच्ची सड़क, बिल्कुल ही बिल्कुल कच्ची सड़क, और यहाँ पे टॉयलेट वगैरह के लिए सब रुके। किसी ने सिगरेट पीनी थी, किसी ने टॉयलेट जाना था, वो वॉशरूम वगैरह जाना था। और यहाँ पे जाते जाते हमें शाम हो गई थी, शाम के अंधेरा ही हो गया था बिल्कुल ही। और यहाँ पे रास्ता देख सकते हो यहाँ का बिल्कुल ही कच्चा रास्ता। उसी रोड पे एक सेफ्टी थी कि हमें कोई पुलिस वाला कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई, बस रास्ता ऐसा था यहाँ पे। और आगे जाने के बाद हम एक शहर से में निकले, शहर हमें दिखाई दे गया था और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऐसा लग रहा है कि जानवर ना मिल जाए, कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि दस बीस तीस की स्पीड पे ही हमारी गाड़ी चल रही थी यहाँ पे। और आगे शहर आने के बाद हम अपना आ, हमें धीरे धीरे चलने लग गए थे, क्योंकि हमारी एक गाड़ी पीछे थी और एक गाड़ी पीछे होने के चक्कर में उनका वेट करते रहे हम। उनका वेट करते करते जब तक वो साथ आती तब तक हम धीरे धीरे चलते रहे, क्योंकि उनको साथ लेके जाना ज़रूरी था। और अंधेरा बिल्कुल हो गया था। हम सोच रहे थे कि पता नहीं कब रुकेंगे कब नहीं। ये बोल रहे थे कि आगे रुकना भी है, तो हमने सोचा कि ना रुके तो चलते रहें, वो सही है, क्योंकि सफ़र कट जाएगा, रुकना पड़ेगा, फिर हमें एक रात ख़राब होएगी और फिर अगले दिन चलेंगे नहीं चलेंगे। ये यहाँ का शहर दिखाई देने लग गया था हमें। और शहर दिखाई देने के बाद हमने आगे जाके एक गाड़ी चेंज करनी थी और हम एक अपना पिकअप में आ गए थे ट्रॉली सी में। और उस टाइम बारिश हो गई थी पूरी और हम खड़े होके गए वहाँ पे। हमने तरपाल ले रखी थी, ये मैंने भी चुपके से वीडियो बनाई थी थोड़ी बहुत, और उस टाइम चली नहीं थी गाड़ी। तो गाड़ी चलने से पहले की ये वीडियो है, थोड़ी बहुत धीरे धीरे चल रही थी जैसे, और तरपाल हमने ले रखी थी और बरसात एकदम से तेज़ आ गई थी, पूरी तरपाल फट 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 करती हुई। बीच में हमारा एक स्टॉपेज और था, तो वहाँ पे हमने खाना वगैरह खाने के बाद और जहाँ पे हमें रुकना था वहाँ हम पहुँच गए थे रात को। रात को क्या तीन बज गए थे हम सुबह, और हम सो गए थे वहाँ पे। रात को मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। यहाँ पे ना तो हम वीडियो बना सकते थे और ना ही कैमरा कुमरा फ़ोटो ले सकते थे। फिर भी मैंने चुपके से वीडियो बनाई और वीडियो बना के डिलीटेड में रख दी थी क्या, ताकि फ़ोन फ़ोन ना चेक हो हमारा, क्योंकि हमें डाउट था कि यहाँ पे फ़ोन वगैरह चेक होते हैं और डोंकर अपना अपनी सिक्योरिटी के लिए चेक करते हैं सारा कुछ फ़ोन फ़ोन। अगर किसी के फ़ोन में फ़ोटो या वीडियो मिल जाती है तो वो पिटाई भी करते हैं। तो भगवान की दया से हमारा कुछ ऐसा नहीं हुआ चेकिंग। और ये यहाँ पे ऊपर भी था सोने का, और बाहर का नज़ारा भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा। मैंने चुपके से बनाई थी, यहाँ पे किसी को नहीं पता था मैंने वीडियो बनाई है नहीं बनाई है। और आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ये हनी सो रखा है यहाँ पे। फ़ोन मैंने ऐसे ही रखा हुआ था, मुझे नहीं पता था वीडियो कैसी बन रही है कैसी नहीं, मैंने बाद में देखी थी। और ये यहाँ पे भाई और सोए हुए थे श्रीलंका वाले। और मैं वॉइस ओवर भी रात को कर रहा हूँ, आवाज़ मेरी धीरे आ रही होगी, कम आ रही होगी, उसके लिए सॉरी। और ये रहा यहाँ का बाहर का नज़ारा। ऐसे ही जंगल में ये डले हुए थे साइड से, वो दो तीन आग पीछे डले हुए थे और ये एक ये है, इसमें तो बिस्तरे वगैरह रखे हुए थे इन्होंने। और एक जिसमें हम सोए हुए थे एक वो था। और उसके बाद यहाँ पे सुबह के टाइम पे ना, सुबह के टाइम पे अपना एक सैंडविच और एक कोल्ड ड्रिंक का गिलास मिलता था। और उसके बाद अपना दोपहर को चावल मिलते थे। रात को कोई खाने खोने का कोई इंतज़ाम नहीं था यहाँ पे। मैंने इसलिए बोला था आप लोगों को कि आप लोगों को कुछ भी खाने का लेके आए तो यहाँ पे ज़रूर लेके आए। और ये काव वगैरह यहाँ पे थी, दिन में इन्हें खुली छोड़ देते थे और रात को अपने यहाँ पे अपने आप आ जाती थी। ये सुबह का नज़ारा आपको दिखाऊंगा मैं। मैंने अब फिर फ़ोन की लाइट जला ली थी और फिर मैंने वीडियो बनाई थी यहाँ पे। ये देखो, ये ठंड में ऐसे ही सोए थे हम यहाँ पे। और अगर हो सके तो अपने साथ एक चादर वगैरह ज़रूर रखें बैग में, क्योंकि अब तो गाड़ियों में, बसों में चलना है तो बैग में वज़न होना हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। खाने का और एक चादर और एक गर्म कपड़े ज़रूर लेके आने हैं, ठीक है, क्योंकि उनके बिना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाओगे आप लोग। ये देखो, ये ना नीचे बिछी हुई थी, इन्होंने नीचे से उतार के अपने ऊपर ले ली थी। और ये दिन में यहाँ पे हम घूम फिर सकते थे आराम से, ठीक है, और धूप वगैरह देख सकते थे, धूप वगैरह में बैठ सकते थे। ये वीडियो मैंने चुपके से बनाई थी। और दूर थोड़ी सी आपको लेफ़्ट साइड में दिखाई देगा एक कंटीन थी, वहाँ पे जाके खाना पड़ता था। छोटी सी दुकान थी यहाँ पे, छोटी सी दुकान में अपना थोड़ा बहुत सूखा सामान था खाने पीने का, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, मैगी वगैरह था तो, बट ये था कि बहुत महंगा मिलता है यहाँ पे खाने पीने का। इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, फोर्स कर रहा हूँ कि आप लोग खाने पीने का अपना साथ में ही लेके आएँ, एक्स्ट्रा एक पॉलीथीन में एक बैग में लेके आएँ चाहे, क्योंकि हमें गाड़ी में टैक्सी में बैठ के ही आना है, तो उस बैग का कोई वज़न वगैरह हमें नहीं लगेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमें रुकना पड़ गया था, चार चार दिन रुके हम यहाँ पे, ठीक है। चार दिन रुकने के बाद हमने अपने एजेंट को वगैरह को फ़ोन किया, भाई हमें यहाँ से निकाल लो भाई, नौकर को बोला, ठीक है, क्योंकि पेमेंट वेमेंट के चक्कर में यहाँ पे रोकते हैं कई बार। और उसके बाद फिर हम यहाँ से निकल गए थे। यहाँ से निकलने के बाद हमारा एक ये पंद्रह घंटे का, पंद्रह घंटे का मैं आपको बताऊँ कि ट्राला लगा था हमारा, ठीक है। तो उसकी वीडियो मैं नहीं बना पाया। उस ट्राले में हम आठ बजे बैठे थे और आठ बजे बैठने के बाद हम साढ़े दस बजे पहुँचे मैक्सिको। और ये मैंने Mexico city की तरफ जा रहे थे उस टाइम की वीडियो बनाई हुई है। मैंने ये वीडियो लंबी इसलिए बनाई थी ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं, क्योंकि मैंने ट्राले की वीडियो नहीं बनाई थी। ट्राले में दो ढाई सौ बंदा था जो कि खड़ा होके गया, सारे के सारे खड़े हुए थे, ठीक है। स्पेनिश वगैरह ज़्यादा थे उसमें, तो वीडियो का ज़्यादा दिक्कत थी क्योंकि वो प्रॉब्लम करते। और मैंने फ़ोन भी अपना बैटरी लो कर रखी थी, फ़ोन चार्ज नहीं कर रखा था। मुझे डाउट था कि कहीं भी मेरा फ़ोन चेक हो सकता है और वीडियो वगैरह निकल गई तो प्रॉब्लम होएगी, सारी की सारी वीडियो डिलीट करनी पड़ेगी और आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होएगी। तो इसीलिए एक लाइक तो बनता है और वीडियो शेयर करना ही बनता है। चैनल को प्लीज़ कर लें सब्सक्राइब, जो भाई मेरी वीडियो पहली बार देख रहा है और इस चैनल पे नया है, और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा लीजिए, ठीक है। तो चौदह पंद्रह घंटे का ट्राला होने के बाद उन्होंने हमें कि, किसी एक शहर में रोक दिया और उस शहर में रोकने के बाद एक डेढ़ घंटा हमने वहाँ पे रेस्ट किया। उन्होंने हमें खाना वगैरह खिलाया। उसके बाद हमें गाड़ियों में बिठा के Mexico city की तरफ चलता कर दिया। चार चार पाँच पाँच बंदे हम एक एक टैक्सी में थे और हम इस टैक्सी में छः जने थे। मैं आपको नहीं दिखा सकता वीडियो में क्योंकि मैंने बैक वीडियो नहीं दिखाई थी, और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने चुपके चुपके से ये वीडियो बना रहा था, आप लोगों को दिखाई दे रहा है। और ये ट्रैफिक वगैरह एक साइड में थी, जो मैंने आपको दिखाई है, ठीक है। और मैं फिर भी यही बात बोलूँगा कि खाने पीने का ज़रूर होना चाहिए। हम इसी धोखे में रह गए थे क्योंकि हमें बस ये था कि हम आगे होटल में जाएंगे और होटल में हमें खाना वगैरह, वाईफाई वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। और हमें यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई थी बहुत ही ज़्यादा, आगे जाने के बाद भी बहुत प्रॉब्लम हुई थी हमें। जैसा कि आप देख रहे हो कि एक साइड में ट्रैफिक लगी हुई है और दूसरी साइड में हम यहाँ पे चल रहे हैं। आगे टोल टैक्स मैं आपको दिखाऊंगा कि ये आगे टोल टैक्स आएगा और मैंने उसकी वीडियो बनाने की कोशिश की। देखो मैंने कैसे किस तरह से ड्राइवर को ना पता लगते हुए वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था मैं, और मैंने अपने घुटने शीशे के आगे अड़ाए और ये वीडियो बनाई, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे वीडियो का बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं ये, और फ़ोन वगैरह तोड़ भी देते हैं, पिटाई भी करते हैं। क्योंकि मैंने सुना है क्योंकि जो हमारे आगे बंदे गए थे ना, उनके फ़ोन में लोकेशन और वीडियो थी, वहाँ की लोकेशन भी नहीं हम सेंड करते थे, जो मैंने पीछे आपको दिखाया था ना, जंगल में रहे हम चार पाँच दिन, और ना ही लोकेशन सेंड करते थे ना ही वीडियो सेंड कर सकते थे क्योंकि इनकी प्राइवेसी है। फिर भी मैंने आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाई, ठीक है। पूरा रिस्क उठाने के बाद आप लोगों के सामने मैं वीडियो लेके आया हूँ, ठीक है। तो आगे आपको दिखाऊंगा, बर्फ़ भी पड़ी हुई थी मैक्सिको में पहाड़ों पे, अगर दिखाई दी तो शायद मैंने अपना कैच करने की कोशिश की थी। और ये आप देख सकते हो वहाँ पे लोकेशन, ये देखो यहाँ पे घर ही घर बने हुए थे। रात को देखने में बड़ा नज़ारा आता है क्योंकि लाइट ही लाइटें, चारों तरफ लाइट ही लाइटें दिखती हैं। मैक्सिको शहर बहुत बड़ा शहर है, ठीक है। और आगे चलने के बाद आपको फिर से मैं एक शहर में पहुंच गया था। धीरे धीरे बिल्डिंग आ गई थी यहाँ पे, फैक्ट्रियाँ वगैरह थी, बीच बीच में मैं बनाता रहा वीडियो, आपको दिखाऊंगा आगे भी। और यहाँ पे पहुँचने के बाद हमें बस इसके आगे क्या था, Mexico city पहुँचने के बाद तो हमें बस दीवार कूदने के लिए जाना था मैक्सिकली के लिए। और मैक्सिकली के लिए हम कब जाएंगे कब नहीं जाएंगे वो आगे की वीडियो आगे आएगी। ये Mexico city तक की हमारी वीडियो है। और हम सोच रहे थे कि बस होटल में जाके हम गुजराती खाना ऑर्डर करेंगे, हम खाएंगे, वाईफाई मंगवाएंगे या कुछ भी है। तो आगे जाके हमारे साथ क्या हुआ मैं आपको बताऊंगा। हमारे साथ यहाँ पे हुआ क्या कि हम, हमारा हो गया किडनैप, ठीक है।
The next day.
किडनैप होने का मतलब ये था कि हम किसी होटल में गए, वहाँ पे गाड़ी वाले ने हमसे पहले ही फ़ोन वगैरह छीन लिए, फ़ोन वगैरह ले लिए स्विच ऑफ करके, और हमें वहाँ पे रख दिया। और हमें वहाँ पे अगले अगले छः बजे तक तो चौबीस घंटे हमें वहाँ पे रखा, ना हमारे पास फ़ोन था ना हमारे पास कोई खाने का था, ठीक है। मानो एक तरह से हमें किडनैप कर लिया उन्होंने।
और वहाँ पे उनके पास गन वगैरह थी, ठीक है। और हमें वहाँ से अपना डोंकर लेके जाता अपना अपना, तो हमारे पास कोई फ़ोन नहीं था, कुछ नहीं था। फिर चौबीस घंटे के बाद हमें कोई डोंकर लेने आया और फिर वो हमें लेके गया और फिर हमारी जान में जान आई। ये रहा रात का सफ़र जो मैंने कैच किया था थोड़ा बहुत। और उसके बाद हमें फिर Mexico city से थोड़ा सा आगे ले गए थे, क्योंकि एक डेढ़ घंटे का रास्ता था जिस जिस होटल में हम थे। और उस उस होटल के बाद हम अपना एक स्टॉपेज पे आ गए थे, एक अपना फ़्लाइट वगैरह था। यहाँ पे दो दो चार चार करके हमारे बंदों को ले आए थे और चार हम थे। और यहाँ पे बिस्तरे वगैरह हमें मिल गए थे। वहाँ पे तो हमें एक ही कमरे में बंद कर रखा था और ना ही खाने को दिया था और ना ही पानी वगैरह था, कुछ भी था। और यहाँ पे हम पहुँच गए थे ठिकाने पे। यहाँ पे हमने घर वालों को फ़ोन वगैरह सब कुछ किया, हमें बताया।